गुड़ी पड़वा चैत्र महीने के पहले दिन मनाया जाता है जो आम तोर पर ग्रेगोरियन कलेंडर अनुसार मार्च और अप्रेल के महीने के बीश आता है आये जानते हैं कि 2025 में गुड़ी पड़वा कब है और गुड़ी पड़वा 2025 की तारीखव मुहुर्थ गुड़ी पड़वा का पर्व मुखिता महाराश में हिंदू नवर्ष के आरम की खुसी में मनाया जाता है पंचांग के अनुसार चैत्र मास के सुकल पच की प्रतिपता से नए साल की सुरुवात होती है और इसी दिन यहत्योहार मनाने की प्रथा है उत्तर प्रदेश जैसे राजियों में इसे चैत्र नवरात्री के रूप में मनाते हैं यहत्योहार मुख रूप से नए साल के स्वागत का जस्न मनाता है इसलिए लोग अपने घरों आंगनों की सफाई करते हैं ताकि सब कुछ साप सुथरा और बेवस्थित रहे इस दिन तेल से श्नान करना अनिवार है महिलाएं प्रवेश द्वारों को अलग-अलग पैटन और रंगों की रंगोली से सजाती हैं नए कपड़े पहनना खास तोर पर कुर्ता पैजामा और साड़ी पहनना इस परंपरा का अभिन अंग है इस तेवहार का सबसे महतपूड हिस्सा गुड़ी को फहराना है गुड़ी को फहराने के बाद लोग गुड़ी तक पहुचने के लिए मानो पिरामिट बनाते हैं और इसके अंदर रखे नारियल को तोड़ते हैं इस तेवहार में केवल पुरुसों और किसोर लड़कों को ही भाग लेने की अनुमति होती है एक और रस्म है नीम के पत्ते खाना यह एक ऐसी प्रता है जो तेवहार की सुरुवात का प्रतीक है पत्तियों को कच्चा खाया जा सकता है या इसे पीस कर भी खाया जा सकता है इस दिन बनाई जाने वाली बेंजनों में श्रिखंड सामिल है एक मिठाई जिसे पूरी, पूरन पोली चना और सुंट पनाकी के साथ खाया जाता है अगर आप महाराष्ट में हैं तो आप भी इस दिवार का हिस्सा बन सकते हैं इस दिन कई तरह के पारंपरिक बेंजन खास तोर पर मिठाई बनाई जाती है आए जानते हैं दोहजार पचीस में गूडी पढ़वा कब है क्या है सुब्मूर्थ साल दोहजार पचीस में गूडी पाडवा 30 मार्च दोहजार पचीस रविवार के दिन मनाई जाएगी प्रतिपता तिथी प्रारंब होगी 29 मार्च दोहजार पचीस को दोपहर 4 बचकर 27 मिनट पर प्रतिपता थिती समाप्त होगी 30 मार्श 2025 को दो पहर 12 बचकर 49 मिनट पर